अबी टाइम हुआ है चार बचकल दस मिनिट वैटना आपको दिखा दिखा दिए और बाहर हो रही है बारिश और मैं कर रही थी माई क्रेम जो मेरा माई क्रेम का चैनल है उसके लिए शूट तो मैंने आज ये मीरर बनाया है और सारा कुछ सामन ऐसे ही बिक्रा बड़ा है मेरी घर की हालत ऐसे ही रहती है जब मैं कुछी शूट वगरा करती हूँ तो दिखिए कितना गंदा बड़ा है अब मुझे सारा कुछ समेट ना है दिखिए यहाँ पे इस सब मुझे निकालना है अभी मेरा लैप्टॉप यहाँ नीचे पड़ा है इस पर भी मैं काम कर रहे थी आफ्टरन तो होने के बाद मैंने वैसे रखा है अब मुझे इसे भी उठाना है यहाँ से और कुछ सामान यहाँ पे भी पड़ा है माई क्रेम का इसे भी ठीक रखना है दाइस वारा और एक चैनल है माई क्रेम का तो इसलिए मेरा मेरे घर की हालत यह है और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था मेरा घर बहुत ही छोटा है तो आज दोपेर में मैंने लंच में बनाया था दाल और राइस तो उसके बाद मैंने कीचन भी नई समिटा है तो सारा काम अभी मुझे करना है और पहले मैं स्टार्ट करूँगी कीचन से तो पहले कीचन साब करूँगी यह देखे मेरे टॉप से यही पर है यह थोड़े स गीले थे तो मैंने यही पर प्राणी की हावा से सुखने के लिए यही पर डाला है कल में इसका वीडियो शूट कर रहे थी शॉपिंग हॉल का तो मैंने यही पर रख दिये हैं बाद में में रखोंगी और देखे यह फ्लावर बास्केट यह मैंने बनाया है और किसी को आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं माइक्रेमार्ट तो चलिए फ्रेंड्स जाते हैं पहले कीचन में और कीचन का काम समयटते हैं उसके बार आके बाहर का सारा साफ करेंगे सारा कुछ अब इस सारा मुझे सब कुछ मुझे क्लीन करना है किया करूदो चैनल है और घर का भी काम है उसमें प्रेग्नट हूँ तो सारा काम मुझे अभी एजजस नहीं हो रहा है तो मैं धीरे-धीरे सब काम करती हूँ और मेरे हेल्प के लिए कोई नहीं है यहाँ पर तो सब मुझे करना पड़ता है तो मैं धीरे धीरे जितना होता है उतना करते जाती हूँ जैसे मुझसे हो पाएगा उस वैसे में यहाँ पर काम करती हूँ तो इसलिए यह सब यही पर है प्लीज फ्रेंट्स डोंट माइंड अभी मैं इसे ही साफ करूंगी तो छले फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं तो साफ करना कर दो करूंगी जैसे जान मीच साफ कर्णाड़ा नाम-ाम-ाउस तो एाती है जैसे में एक करदा हैं उसा फ्रेंट्स्टाइ्ट्स्टावरे प्लाइब करते हैं तो साफ कर दो रहागा है झाल झाल कुछ चन पहले मैंने एक कॉप्स लिये है एपल शिप में एक कॉप्स है अप मठे जरूर बताना कि एक एचिन है चाई के लिमने काश लिये हैं मेरे गर पे प्लास्टिक कोटिं के कप्स है चाई के अंबब बाहर से प्लास्टिक के कप्स है और चाई के खरब होगstrong तो मैंने इस तरह के स्टील के कफ लिए है ये भी होट नहीं होते है क्योंकि ये बहुत विभी है अगर इसमें चाय डाली गई तो साइब सर्फ थंडा ही रेता है गरम नहीं होते है तो मुझे इसलिए ही अच्छे लगी किसमे मुझे आदत है प्लास्टिक एक आप से चाय पीनी थी तो ये ठाले रहते हैं इसलिए मैं नहीं के लिए अब जरू बताना के कैसे है हुआ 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 है मैं आपको एक बात पर बचाना चाथे हुआ हमार यहार इसलिए पानी रहतो है तो हम यहां पर पानी स्टोर नहीं करके लगते हैं जितना पीनी के लिए चाहिए उतना है प्रीज में बोटल बार्के रख दे या कभी-कभी ऐसे ही नलका लेके पी लेके लेके क्योंकि यह जहां पर हम रहते हैं वापत पानी 24 hours है और यह मैं रहते वाटर डिपार्मेंट का यहां पर पानी की कोई दिक्तर नहीं हूँ हाँ लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि पानी की कोई दिक्तर नहीं है इसले पानी वेस्ट करें हम पानी वेस्ट नहीं करते हैं बिल्कुर अभी में इस बोटल से बंगे प्रीज में अर्बोट से बाहर का जो सब बिखरा पड़ा है इसे हमें समेटता है मैं अभी जआँगी बाहर और वह सब समेट उनी तो ते पहले यह मेरा मिल्क तक में पहले मिल्क गरं़ोर के तक मिल्क पीके मेरा कांव काम करके बाहर काहिए और आज मुझे स्चाहा के ठोरों डॉक्ट के एक स्क्राइब में अधिय हो ँनिच करके Systems जाना है, तो हाँ, यह जो मेरा नेख्खे, बहुत डार्क हो चुका है, कि इसे इग्नोर के जिए, कि यह प्रेग्नेंसी की वज़े से यह, मैंने डॉक्टर को इस वारी में पूप करगा, तो उनने कहा जाए कि प्रेग्नेंसी के अकसर इस तरह हो जाता है, तो दिले वरी के जाता है, तो तक यह इसे ही रहेगा, तो आप लिए इसे इंग्न के जिए, यह मेरी प्रोटीन पावरेल है, जो डॉक्टर ने मुझे सज्जेस्ट की है, मिल्क में डाल की पीने की दिए, तो मैं मिल्क के साथ यह पॉदर रही ही, तो यह मेरा मिल्क का वप है, यह ग्लास क यह मेरा है कम्प्रिट, जो तो ज्यादा दरब नहीं करते हूं, थोड़ा गुंबूना हो गया, वह तो मैं ऐसे पी लेती हूं, इसलिए मुझे मुझे दूर पीना बिल्कुल पासुझे, लगे अभी पीना पढ़ दाया है, तो यह मुझे दूर पीना पढ़ दाया है, यह यहां को पासुझे, वाहए बहुत है, जो जो ख गेन एसलिए, वाहए व।, आपटाने बी पेसे तो और धास आसुझे, जाने जोना कपातुश्श पी पूंड़ पूर द में इसलिए, कॉाह, प्लभा सियल्दित, पुछ जोना हॉद्दिन यह मेरा दूप में डेली मॉर्लिंग और शामपोर दो ताइम किसी करसे दूपिती हूँ और एक बार या कभी कभी दो बार इस तरो के चाय हो जाती है नगी दिन में अच्छी में पहले बहुत चाय दिती प्रग्नाशी के पहले दिन में में 5-6 कप चाय पी जाती थी वेकिन अभी में चाय कम कर दूपिती और में दूप बहुत प्रेंड्स यहां का काम हो गया है मैंने यहां पे बिल्दी दोख के रखी थी अभी ड्राइव हो गई हूँ में डॉक्टर से आणी के बाद इसे कट करके रखू हूँ है दूसरे दिन के लिए प्रेंड्स यहां का सारग क्लीन हो चुका है और यह दूध अभी में ने गरम करके रखा है और इसमें ने थोड़ा पानी रखा है क्योंकि मेरे लग में बहुत पैन हो रहा है तो थोड़ा गरम पानी में पैर रखूँगे इसलिए मैं इसमें थोड़ा पानी रखा है तो यह जब तक गरम होता है तब तक हम बाहर का काम समेट के आते हैं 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 करते हैं नहीं? तो फ्रेंट्स मैंने जितना मुस्से हो सका मैंने क्लीन कर दिया है मैं आपको इक बार दिखाती हूँ मैंने कुछ जादा डीप क्लीनिंग तो नहीं किया है क्योंकि आज मैं बहुत थक गई हूँ मैंने घर का कुछ नहीं जादा काम किया है लेकिन वीडियो का बहुत सारा काम मुस्से हुआ है तो इसलिए मैं थक गई थी तो मैंने कुछ डीप क्लीनिंग तो नहीं किया है ऐसे थोड़ी बहुत क्लीनिंग कर दी है क्योंकि मुझे अभी बज़ गए है बाज मुझे और एक घंटे में डॉक्टर के पास भी जाना है तो फ्रेंट्स मैंने यहां पे चेंज कर लिया है मुझे डॉक्टर के पास जाना है अभी बज़े है 5.30 और मेरी अपॉइन्मेंट 7 o'clock की है लेकिन तीन प्रेजन है जिसके लिए में जल्दी जाती है और हमेशा मुझे यह आदत ही पड़ गई कि कहीं पर भी अगजाना हो तो मैं वक्त के आगे पहले ही पोच जाती हूं क्योंकि मुंबई मुझे बहुत को सिखा है एक तो यहां पे बारिश बहुत है दूसरी बात तो इसके लिए टैसी मिला जल्दी पॉसिवल ही नहीं होता है यह से तीन रिजन है इसके लिए में जल्दी जाओंगी और अब इविवेक भी आता ही होगा 5.30 को विवेक आता है उसके आने के बाद हम दरो निकल जाएंगे और चलिए रेडी होती हो छातन पॉसिवल के लिए intimacy फ़सिए से ऐ当然 विवेक बाद ही हो है का बाति हो और फांजूके जाएंगी होती हो Its फस्सेक भी ते कावब होगा है जाएंगे चली होगल ·पके लिए कर एक है तोसरी हो दोरला हैं अगली हो धन्हें जल झाल है बाहा है प Robot the एum jag वे खलता है प कि अछके दो दवफ एक लुट कि अकर कि युट चाली शल्दी गए आउट पन है आपर वे लेने बजा चाली बतला आदे धाम जागें जाए अज़ लिए अजरी आपीजी लोगा सुट्टी दिखा तु क्या लोगा दी इस वीडियो करने पादी के का है आज़ दो है वीडियो अज़ ए आज़ ए आज़ गोड़ गोड़ दो है है वेडियो है जाइज अब इस साद्रेश बज बजेह और मैंने उपीस चुट गया है लिए फ्टी अधिग सॉनल मिज़ टेज़ लै अधित झाल झाल प्रेंड्स हभी में रेडी हो चुकी हूँ और एक्चली मुझा भी जाना था लेकिन विवे क्या रहा है कि 6 o'clock निकलेंगे तो अब हम 6 o'clock निकलेंगे और इस वीडियो के मैं यही पे एंड करती हूँ चल्दी लोटुं की नए वीडियो के साथ तक तक की लिए बाइ टेक केर और अगर आपके मेरे वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें बाइ टेक केर आपके बाइब करें